Hello everyone, welcome to Cherry Aspirants. तो बीएड का फिर से रिवाइज्ड रिजल्ट आया हुआ है। बीएड एंट्रेंस एग्जाम का जो रिजल्ट आया था झारखंड बीएड का, उसका रिवाइज्ड रिजल्ट जेसीईसीबी ने जारी कर दिया है, ठीक है। और वो जो रिजल्ट का नोटिस है, पहले नोटिस आया then उसका रिजल्ट आया। तो आपका रैंक क्या था पिछला वाला रिजल्ट में, जो कि सोलह तारीख के डेट पर निकला था, और आज का रिजल्ट का आप डाउनलोड करके अपना रैंक फिर से देख ले, मिला ले कि क्या दिक्कत था। तो सबसे पहले मैं नोटिस पढ़ के सुनाता हूं ताकि आपको ये समझ आ जाए कि आखिर क्यों ये रिवाइज्ड रिजल्ट जारी करने का ज़रूरत पड़ी जेसीईसीबी को। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि परीक्षा फल प्रकाशन से संबंधित आवश्यक सूचना, ठीक है। और इस रिजल्ट में आपको ये बताया गया है इस नोटिस में कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे के मेधाक्रम त्रुटिपूर्ण पाए जाने के कारण एतद द्वारा संशोधित परीक्षा फल जारी की जा रही है। यानी जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते थे, ईडब्ल्यूएस जनरल वाले, ठीक है, उन लोगों का जो रिज़ल्ट है उसमें बहुत सारी गलतियां होने के कारण और उसके रैंक में जो रैंक दिया हुआ था जेसीईसीबी के साइट में, उसमें बहुत सारा त्रुटि होने के कारण, बहुत सारा गलती होने के कारण, एरर होने के कारण फिर से इस रिजल्ट को जारी करने की ज़रूरत पड़ी, यानी फिर से इस रिजल्ट को जारी किया गया। तो वही चीज़ बोला गया है इसमें कि आप उस जेसीईसीबी के साइट में जाके उस होम पेज पर रिजल्ट कॉलम में जाके अपना रिजल्ट फिर से देख सकते हैं। मैं बोलूँगा कि एक बार अपना रिजल्ट आप चेक कर ले ताकि आपको ये पता चल जाए कि पिछले का जो रिजल्ट है और जो रैंक था आपका और अभी रिवाइज्ड रिजल्ट जो दिया गया है उसमें आपका रैंक और आपका जो आ, क्या बोलते हैं कैटेगरी रैंक, वो सब सब एक साथ है, एक जैसा है कि नहीं, या फिर उसमें कुछ चेंजेज है, ये चीज़ आप जाके देख ले। तो पिछले का जो रिजल्ट था कुछ इस तरह से था दोस्तों। दोस्तों जो 16 तारीख को जारी हुआ था रिजल्ट 16/10 को बीएड का, वो उसका कुछ इस तरह से फॉर्मेट था बना हुआ, येलो कलर का लिखा हुआ था सारे कॉलम में और इस तरह से रैंक बने हुए थे, ठीक है। और अभी जो लिखा हुआ है वो रिवाइज्ड रिजल्ट करके लिखा हुआ है। यहाँ देखिए पहले लिखा हुआ था result of BEd entrance examination. दोस्तों अभी जो रिजल्ट जारी हुआ फिर से उसका कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि रिवाइज्ड रिजल्ट, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है revised result four of BEd entrance competitive examination. और इस ये जो रिजल्ट का डेट आप देख रहे होंगे 21 तारीख को जारी हुआ, यानी 21 नवंबर को ये जारी हुआ, ठीक है। और ये रिजल्ट से आप मिला सकते हैं कि आपका जो पिछला वाला रिजल्ट जो था, ठीक है, उससे और अभी का रिजल्ट जो है उससे दोनों का CML रैंक जो है वो सेम है कि नहीं, या फिर कैटेगरी रैंक सेम है कि नहीं, किसी भी तरह से कोई मैच कर रहा है कि नहीं। हो सकता है आपका डिफरेंस हो CML और कैटेगरी रैंक, या फिर हो सकता है नहीं भी हो, ठीक है। तो EWS से रिलेटेड जितने सारे बच्चे थे उसका प्रॉब्लम लगभग लगभग सॉल्व हो गया और उन लोगों का फिर से रिवाइज्ड रिजल्ट दिया गया। तो सिर्फ उन लोग का तो नहीं दे सकते, इसीलिए पूरे आ, सारे बच्चों का जो भी एंट्रेंस एग्जाम का एग्जाम दिए थे उन लोग सारे का रिवाइज रिजल्ट दिया गया है, ठीक है। तो इस रिजल्ट में जाकर इस चीज़ को डाउनलोड करके आप आराम से इस पीडीएफ को डाउनलोड करके जेसीईसीबी की साइट से आप अपना रैंक देख ले और अपना क्या बोलते हैं कैटेगरी रैंक देख ले। बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि सर मैं जनरल से बिलोंग करता हूँ और मुझे CML रैंक दिया गया है और कैटेगरी रैंक नहीं दिया गया है, जबकि मैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हूँ भी, ठीक है, उसके बावजूद मुझे नहीं दिया गया है। तो मैं बता दूँ दोस्तों कि ईडब्ल्यूएस जो है, ठीक है, वो एक खुद में एक कैटेगरी है, इसीलिए ईडब्ल्यूएस का रैंक दिया गया है, नॉट कैटेगरी रैंक में इसको शामिल किया गया है। अगर आप देखें तो ये इस बच्चे का देखिए, इस बच्चे का यहाँ पर CML रैंक 5 है, आपको दिख रहा होगा ये CML रैंक जो है वो 5 है, इसका कैटेगरी रैंक में यहाँ पर ब्लैंक है और ईडब्ल्यूएस रैंक 1 है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ शो कर रहा है कि जिसका CML रैंक जो जनरल से है और वो ईडब्ल्यूएस भरे हुए हैं, ठीक है, यानी अपने एप्लीकेशन में ईडब्ल्यूएस का कॉलम को टिक किए थे कि हाँ मैं ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में आता हूँ, तो वो उसका CML रैंक आएगा और ईडब्ल्यूएस का एक रैंक आएगा, उसका कैटेगरी रैंक नहीं आएगा, क्योंकि ईडब्ल्यूएस कोई कैटेगरी नहीं है, ईडब्ल्यूएस का एक अलग से कॉलम बनाया गया है, वो खुद में एक कैटेगरी है, ठीक है। इस कैटेगरी रैंक में एस टी एस सी आएंगे, वो बी सी वन आएंगे, बी सी टू आएंगे, ये ईडब्ल्यूएस नहीं आएगा। ईडब्ल्यूएस का अलग से कॉलम है, ईडब्ल्यूएस रैंक का लिखा हुआ, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो, आप ईडब्ल्यूएस रैंक से भी सीट ले सकते हैं। चलिए आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए video में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर मैंने कुछ अच्छी चीज़ें बताई तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।